Storage, Objectives इस लेसन को करने के बाद आप जान सकेंगे Computer Storage से क्या मुराद है Storage की Types कौन सी है और आम इस्तमाल होने वाली Storage Devices कौन सी है जैसा कि आप जान चुके हैं कि Computer को कुछ Information Input की जाती है फिर उस पर कुछ काम या Process किया जाता है और फिर Output ली जाती है इन कामों के अलावा Computer हमें Input की गई या Process की गई Information को महफूस करने की सहूरत भी मौहिया करता है Computer के अंदर Information को महफूस करने के अमल को Storage कहते हैं लेकिन सोचने की बात यह है कि Computer के अंदर Storage की जरूरत क्यों बढ़ती है इसका सबसे बड़ा फाइदा यह है कि मुक्तलिफ जगों पर पड़ी भी मालूमात आप अपने Computer में महफूस कर सकते हैं और जरूरत पढ़ने पर इसे इस्तमाल कर सकते हैं जैसा कि हमने आपको पहले Computer Basics के सेक्शन में बताया था कि दुन्या की मुख्तलिफ लाइब्रेरीज में पड़ी हुई Information हमें Computer में मुंत्गिल कर सकते हैं और बवक्त जरूरत उसको अपने Computer ही से दोबारा हासिल कर सकते हैं इसके अलावा हम Computer की मदद से बहुत से दूसरे काम आसानी से कर सकते हैं मसलन, Letter लिखना, Calculations करना, मुख्तलिफ किसम के Graphs वगेरा बनाना Computer में हम ये काम Storage Devices की मदद से नसेफ महफूस कर सकते हैं बलके इसको दोबारा इस्तमाल भी कर सकते हैं और इसमें रद्दो बदल भी कर सकते हैं जिस तरह हम Computer में Information को Input करने के लिए Input Devices इस्तमाल करते हैं इसी तरह हमें Information को Store करने के लिए Storage Devices की जरूरत होती है Storage Devices से मुराद वो devices हैं जिनकी मदद से हम computer में information store करते हैं Storage Devices की दो बुनियादी अकसाम है Primary Storage Devices और Secondary Storage Devices Primary Storage Devices ऐसे devices को कहते हैं जो computer के अंदर एक मखसूस हिस्से पर लगी होती हैं जिसे motherboard कहते हैं इन devices को computer की memory भी कहा जाता है ये इसी तरहा है जैसे इनसान के जहन में महफूस होने वाले रोजमर्रा हाला तो वाकियात को इनसान की याददाश्ट या memory कहा जाता है ROM ROM से मुराद है Read Only Memory यानि ऐसी memory जिसमें से हम store की हुई information सिर्फ पढ़ सकते हैं ROM में पहली से मौचूद information को नहीं तबदील किया जा सकता है और नहीं उसकी जगा हम कोई नए information store कर सकती हैं ये बिलकुल उसी तरहा है जिस तरहा अगर किसी पत्थर पर कुछ लिखा जाए तो उसे मिटाया नहीं जा सकता ROM में store की जाने वाली information हमेशा इसमें stored रहती है और computer को बंद करने से भी खत्म नहीं होती है इस वज़ा से इसको permanent memory का नाम भी दिया जाता है इस memory में computer के start होने की मुतालिख जरूरी information पड़ी होती है जो manufacturing के वक इसमें डाली जाती है अगर ROM ना हो तो computer start नहीं हो सकता रैम प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेज की दूसरी किस्म रैम है यानि random access memory आईए आपको समंदर की सेर करवाएं ये देखें हम समंदर के किनारे रेत पर लव्ज rainbow लिख रहे हैं अरे ये क्या हुआ? पानी की एक लहर ने हमारा लिखा हुआ लव्ज मिटा दिया इस तरह हमने देखा कि रेत पर लिखा हुआ हर लव्ज temporary होता है और उसे मिटाया जा सकता है और उसकी जगा कोई दूसरा लव्ज भी लिखा जा सकता है इसी तरह computer में भी temporary storage या memory होती है जिसे RAM यानी Random Access Memory कहती है यहां वो information store की जाती है जो computer currently process कर रहा होता है यानी जिस information पर उस वक काम हो रहा हो अगर आपका computer किसी वजह से बंद हो जाए तो RAM में पड़ी हुई information बिलकुल उसी तरह गाइब हो जाती है जिस तरह rate पर लिखावा लफ्स लहरों के आने से मिट जाता है इसलिए RAM को volatile memory भी कहा जाता है जब भी आप computer में कोई काम करते हैं चाहिए वो input, output या processing हो तो वो सबसे पहली इसी memory में store होती है RAM में आप न सर्फ store की हुई information पर सकते हैं बलके इसमें नई information को store भी कर सकते हैं और पहले से मवजूद information को modify या delete भी कर सकते हैं आगे चलने से पहले थोड़े से बात करते हैं memory के size पे यानि memory या storage को किस तरह mapते हैं जिस तरह हर चीज को mapने के लिए एक unit होता है मसलन आप दूद लेते हैं तो लीटर में mapते हैं फल खरीते हैं तो kilo के हिसाब से और pencil खरीते हैं तो दरजन के हिसाब से वगेरा इसी तरह computer में कोई text को store करने के लिए हम जो unit इस्तमाल करते हैं वो byte है आईए देखते हैं कि एक byte क्या है मसलन अगर आप लिखते हैं पाकिस्तान तो आप इस एक word में आठ हुरूफ यानि character लिख रहे हैं हर character को store करने के लिए जितनी जगा दरकार है उसे हम एक byte कहती हैं तो यूँ समझें कि जितनी bytes हैं उतने character आप store कर सकते हैं byte एक छोटा unit है जैसे gram हजार ग्राम मिलकर एक किलो ग्राम बनाते हैं इसी तरह तक्रीबन हजार bytes मिलकर एक किलो बाइट बनाती हैं जिसे हम एक किलो बाइट लिखते हैं इसी तरह हजार किलो बाइट मिलकर एक मेगा बाइट होता है और 1000 MB मिलकर 1 GB बनाती है आजकल मार्केट में 4 GB और 8 GB की RAM आसानी से दस्तियाब है Secondary Storage Devices Primary Storage Devices की तरह Secondary Storage Devices भी डेटा और इंफरमेशन स्टोर करने के लिए इस्तामाल होती है आईए देखते हैं कि Primary Storage Devices के होते हुए कम्प्यूटर में Secondary Storage Devices की क्या जरूरत है जानते हैं कि Primary Storage Devices में RAM के अंदर इंफरमेशन सिर्फ आर्जी तोर पर महफूस होती है और कम्प्यूटर की पावर आफ होने पर इसमें Store की हुई Information जाय हो जाती है इसी तरह ROM के अंदर अगर हम चाहें भी तो Information Store कर ही नहीं सकते इसलिए हमें ऐसी Storage Devices की जरूरत है जहां हम खुद Information को इस तरह स्टोर कर सकें कि कम्प्यूटर की बंद होने की बावजूद Information महफूस रही इस तरह Secondary Storage Devices को मतारफ कराने की जरूरत सामनी आई यह वो Storage Area है जिसमें Primary Storage की मुकाबले में ज्यादा डेटा स्टोर किया चा सकता है अगर कम्प्यूटर की Power Off भी हो जाए तब भी इन Storage Devices में हमारी Information महफूस रहती है इसलिए यह Non-Volatile Storage Devices भी कहलाती है इस वक्त आप स्क्रीन पर मुख्तलिफ किसम की Secondary Storage Devices देख रहे हैं हम इन सब को तफसील से देखेंगे Magnetic Disc Secondary Storage Devices में मुख्तलिफ टाइप्स की Devices शामिल है जिन मेंसे पहली टाइप Magnetic Discs है Hard Discs Magnetic Discs के सुम्रे में आती है Hard Discs इसे Hard Discs इसलिए कहा जाता है क्यूंकि ये एक Hard Material की Discs होती है Hard Discs एक Casing में Sealed होती है आम तोर पर एक Casing के अंदर एक से ज्यादा Hard Discs इकठी की जाती है ताके ज्यादा Information या Data स्टोर किया जा सके इसमें भी Data Circular Tracks की फोर्म में स्टोर होता है जिसके आम Music Records में किया जाता है इनकी Storage Capacity बहुत ज्यादा होती है यानि इसमें हम बहुत ज्यादा Data स्टोर कर सकते हैं आजकल कई 1000 GB तक की Hard Discs मारकेट में आसानी से दस्तियाब है यानि हम Hard Discs के जरिए कंप्यूटर में बहुत सा Data जिसमें Text, Images, Audio और Video और वीडियो वगेरा शामिल हैं आसानी से स्टोर कर सकते हैं जैसा कि आप जानते हैं Flash Drive में हम Data आसानी से एक जगा से दूसरी जगा ले जा सकते हैं ये सहूलत Hard Discs में इतनी आसानी से महिया नहीं है ताहम एक Flash Drive Hard Discs के निजबत स्यादा पायदार नहीं क्योंकि वो मुखतलिफ वाकात में मुखतलिफ कंप्यूटर्स पर इस्तिमाल हो रही होती है जबकि Hard Discs ज्यादा तर एक ही कंप्यूटर में लगी रहती है Hard Discs भी Magnetic Discs हैं इसलिए अगर इनके पास कोई Strong Magnet ले जाएंगे तो डेटा या आपकी स्टोर की हुई Information खराब या जाय हो जाएगी इसी तरह Hard Discs को बहुत ज्यादा तर जहरारत और आग से दूर रखें Optical Discs Secondary Storage Devices की एक और आहम टाइप Optical Discs कहलाती है इसे Optical Discs इसलिए कहा जाता है क्यूंकि इसके ऊपर डेटा लिखनी के लिए लेजर का इस्तमाल किया जाता है इसका Diameter 4.75 होता है और इसकी मुटाई एक इंज के बीसमें हिस्से से भी कम होती है Optical Discs भी Flash Discs की तरह आसानी से एक जगा से दूसरी जगा ले जाई जा सकती है Optical Discs की आम इस्तमाल होने वाली टाइप्स में CD-ROM, Write Once, Read Many Discs, Rewritable CDs और DVDs शामिल है CD-ROM आएए इसकी पहली टाइप यानि CD-ROM के बारे में देखती है CD से मुराद है Compact Disc ये भी एक डिस्क की शकल होती है इसके साथ ROM का लफ्स इसलिए लगाया जाता है क्योंकि जिस तरह Primary Storage में ROM से सिर्फ Information रीट कर सकती है इसी तरह इस डिस्क से भी हम Information सिर्फ पढ़ सकते हैं और कुछ लिख नहीं सकते ये देखें आपको Market में जो Audio और Video CDs नजर आ रही हैं ये सब डिस्क ही हैं हो सकता है आपने इन्ही Audio Video CDs पर कुछ Music भी सुना हो और कुछ फिल्म्स भी देखी हो Write Once Read Many ये देखिए ये Optical डिस्क की एक और टाइप है जिसे Warm डिस्क यानि Write Once Read Many डिस्क कहा जाता है ये भी Compact डिस्क ही है ये देखने में भी बिल्कुल CD-ROM जैसी ही लगती है इन CDs पर आप Information सिर्फ एक दफा राइट कर सकते हैं यानि एक दफा Information राइट करने के बाद दोबारा इस CD पर कोई भी Information नहीं लिखी जा सकती ताहम इस CD पर Store किया हुआ डेटा आप बार बार Read कर सकते हैं इसका मतलब ये हुआ कि एक दफा डेटा या Information राइट करने के बाद ये CD, CD-ROM की तरह काम करती है इस तरह की CDs आप अपने जरूरी प्रोजेक्ट्स या काम को Store करने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं Reridable CDs अब जो Optical डिस्क की टाइप आप देख रही हैं इसे Reridable CDs कहते हैं जैसा के नाम से जाहर है ये वो CDs हैं जिन पर हार्ड डिस्क की तरह ना सिर्फ डेटा राइट कर सकते हैं बलके इसे Change या Remove भी किया जा सकता है यानि आप इन CDs पर बार-बार Information या Data, Write और Read दोनों कर सकते हैं Advantages आमतोर पर CD-ROM, Warm Disk और Rerritable CDs पर 650 MB से लेकर 800 MB तक का Data स्टोर किया जा सकता है इनकी मदद से हम ज्यादा Data एक जगा से दूसी जगा आसानी से ट्रांस्फर कर सकते हैं इन CDs को इस्तमाल करते हुए खास खयाल रखें कि इन पर Scratches न पढ़ें ताकि आपका Data जाया ना हो रोसमरा जिंदगी में बहुत सा ऐसा Data होता है जो एक CD पर पूरा नहीं आता मसलन, Movies, Songs बगेरा खुश किस्मती से हमारे पास DVD मौजूद है आपको ये जानकर हैरत होगी कि DVDs के इजात करने का मकसद वीडियो को स्टोर करना था इसलिए पहले इसको Digital Video Disc कहा जाता था ताहम इसके बनाने वालों ने इसका नाम Digital Versatile Disc इसलिए रखतिया क्यूंके इसमें ना सिर्फ वीडियो बलके Text और Graphic भी Store की जा सकती है ये लगती तो आम CDs की तरह है मगर इनकी Storage Capacity आम CDs के मुकाबले में कई गुना ज्यादा होती है DVDs की दो अकसाम होती है एक को DVD-ROM कहते हैं और दुसरे को DVD-RAM कहते हैं DVD-ROM DVD-ROM भी CD-ROM की तरह काम करती है यानि इस पर से Information सिर्फ Read की जा सकती है इसे Modify या Remove नहीं किया जा सकता मसलन किसी DVD-ROM पर Store की हुई Movie आप देख तो सकते हैं मगर किसी नए Movie को इस DVD में Store नहीं कर सकते DVD-RAM, Rewritable CDs की तरह काम करती है यानि इनमें आप न सिर्फ डेटा Read कर सकते हैं बलके इसमें आप नया डेटा या Information स्टोर भी कर सकते और पहले से मौजूद डेटा Remove भी कर सकते हैं आम तोर पर एक DVD पर 4.7 GB की Information स्टोर की जा सकती है DVDs भी CDs की तरह आसानी से एक जगा से दूसरी जगा लेचाई जा सकती है Other Devices Magnetic Discs और Optical Discs के इलावा और भी Storage Devices मौजूद है ये एक आहम Storage Device है जिसे Magnetic Tape कहा जाता है ये देखे, ये एक आम आउडियो कैसे जैसी ही है Magnetic Tape पर Data एक लाइन में इस तरह पड़ा होता है कि जो Data पहले स्टोर किया होता है वो पहले पढ़ा जाता है और जो Data बाद में स्टोर किया जाता है वो बाद में पढ़ा जाता है जबके magnetic disk और optical disk में ये ज़रूरी नहीं होता कि पहले store किया हुआ data पहले ही पढ़ा जाए इसकी storage capacity बहुत ज़्यादा होती है और इस पर आप data या information की एक copy बना कर लंबे अर्से के लिए महफूस कर सकती है इस बात का खयाल रखें कि ये tapes किसी strong magnet से दूर रहें ताके आपकी stored information जायर ना हो Summary इस lesson में हमने मुख्तलिफ storage devices के बारे में मालूमात हासिल की मसलन, RAM, ROM, magnetic disk यानि hard disk, flash disk, optical disk यानि CDs, DVDs, कुछ और storage devices वगेरा 16ला 17 Of T 17 18